नमस्कार, मैं Suman shri, स्वागत आप सभी का Education चैनल में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम बात करने वाले हैं फीफा पुरस्कार। फीफा पुरस्कार किन्हें दिया गया है, फुटबॉल से संबंधित ये पुरस्कार है, किन्हें बेस्ट खिलाड़ी के लिए जो है दिया गया है, कौन से खिलाड़ी हैं, किस देश के वो खिलाड़ी हैं जिन्हें ये पुरस्कार प्राप्त किया गया है, किन किन वर्गों में यह पुरस्कार दिया गया है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हम फीफा पुरस्कार। सबसे पहले हम बात करते हैं best player of the year की। किस देश के खिलाड़ी को FIFA player of the year award के लिए चुना गया है, उनका क्या नाम है, किस देश से वो संबंधित हैं। तो सबसे पहला जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि फीफा का जो पुरस्कार है वो फुटबॉल के लिए दिया जाता है, सर्वश्रेष्ठ प्लेयर के लिए दिया जाता है। अलग अलग वर्गों के अंदर ये पुरस्कार दिए जाते हैं फीफा के। तो सबसे पहले हम बात करते हैं the best FIFA player award, यानी किस देश के इस खिलाड़ी को यह पुरस्कार दिया गया है और उनका नाम क्या है, किस देश से संबंधित है। तो ये जो खिलाड़ी हैं जिन्हें यह FIFA player of the year के लिए चुना गया है, ये क्रोएशियाई खिलाड़ी हैं। इनका नाम है लुका मॉड्रिक। लुका मॉड्रिक जो है अवार्ड पाने वाले क्रोएशिया के पहले खिलाड़ी हैं जिन्हें दुनिया का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर चुना गया है और इन्हीं की अगुवाई में क्रोएशिया पहली बार फीफा विश्व कप के फाइनल में पहुंचा था। यह पुरस्कार 10 साल के बाद किसी अन्य व्यक्ति ने जीता है। उनका नाम है लुका मॉड्रिक, ये क्रोएशियाई के खिलाड़ी हैं और 10 साल बाद ये किसी अन्य पुरस्कार जीता है, किसी अन्य व्यक्ति ने इस पुरस्कार को जीता है। अब तक तो लियोनेल मेसी और रोनाल्डो ने ही इन पुरस्कारों को जीता था और पहली बार ऐसा हुआ है जब किसी अन्य देश के जो खिलाड़ी हैं उन्होंने इस पुरस्कार को अपने नाम किया है। तो अब तक जो ये खिलाड़ी थे, आपने नाम सुना होगा, लियोनेल मेसी और रोनाल्डो, इन्हीं के पास इसकी बादशाहत कायम थी। दस साल के बाद ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी अन्य खिलाड़ी ने इस पुरस्कार पर आ, अपना पुरस्कार को अपना बनाया है। तो आप ज़रूर याद रखें कि किस देश के खिलाड़ी को FIFA player of the year award के लिए चुना गया है, उनका नाम क्या है, वो किस देश के सब किस देश के खिलाड़ी हैं। तो याद रखिए क्रोएशियाई खिलाड़ी हैं, उनका नाम है लुका मॉड्रिक। सर्वश्रेष्ठ दुनिया का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर चुना गया है। अगले हम प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है कि सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉल खिलाड़ी का पुरस्कार किसे दिया गया है। The best FIFA women's player कह सकते हैं इसे। तो सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉल खिलाड़ी का पुरस्कार किसे देने के लिए किसे चुना गया है, किस देश की हैं। तो ये जो खिलाड़ी हैं वो ब्राज़ील की हैं और इनका नाम है मार्था।
किस देश की खिलाड़ी है? ब्राज़ील की है। तो और इनका नाम क्या है? मार्था। यानी सर्वश्रेष्ठ महिला फुटबॉल खिलाड़ी का जो पुरस्कार है वो जीतने वाली है खिलाड़ी हैं वो है मार्था, और ये कहाँ की है? ब्राज़ील की हैं। अब हम बात करते हैं सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच के बारे में। हम बात करते हैं कि सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच का पुरस्कार किन्हें दिया गया है, किस देश के ये जो है कोच हैं, इनका नाम क्या है। ये जो कोच हैं ये फ्रांस के हैं, इनका नाम क्या है? इनका नाम है दिदिएर देस चैम्प्स। इनका नाम क्या है? दिदिएर देस चैम्प्स। ये फ्रांस के हैं और इन्हें जो है सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच का जो पुरस्कार है वो दिया गया है। अब हम बात करते हैं सर्वश्रेष्ठ महिला कोच, यानी कि पुरुषों की हमने बात कर ली, अब हम बात करते हैं सर्वश्रेष्ठ महिला कोच चुनी गई हैं, कहाँ की हैं और इनका नाम क्या है। तो ये जो सर्वश्रेष्ठ महिला कोच चुनी गई हैं वो भी फ्रांस की थी। जब हमने सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच की बात की थी तो वो भी फ्रांस से ही संबंधित थे। अब हम बात करते हैं यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ महिला कोच। तो सर्वश्रेष्ठ महिला कोच का नाम है रेनाल्ड पेट्रोस। क्या नाम है इनका? रेनाल्ड पेट्रोस। और ये कहाँ के खिलाड़ी हैं, कहाँ के कोच, महिला कोच है? तो ये फ्रांस की है। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो पुरुष कोच चुने गए थे वो भी फ्रांस से चुने गए थे, और सर्वश्रेष्ठ महिला कोच की अगर हम बात करें तो वो भी फ्रांस से ही चुनी गई थी। और महिला कोच का नाम है रेनाल्ड पेट्रोस, ये याद रखें आप। अगला जो प्रश्न है वो है सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का पुरस्कार है जो किससे प्राप्त हुआ है और वे किस देश के खिलाड़ी हैं, इनका नाम क्या है। तो सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का पुरस्कार थिबाउट कोर्टाइस नामक खिलाड़ी हैं, उन्हें ये दिया गया है। और ये खिलाड़ी किस देश से संबंधित रख, रखते हैं, संबंध रखते हैं, तो उनका जो देश है वो है बेल्जियम। यानी आप कह सकते हैं कि ये बेल्जियम के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है थिबाउट कोर्टाइस। थिबाउट कोर्टाइस ये सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर चुने गए हैं और इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। अब गोल की बात हो गई, गोलकीपर की बात हो गई, लेकिन हम बात करने वाले हैं कि बेहतरीन गोल करने के लिए मिस्र के किस खिलाड़ी को पुरस्कार देने हेतु चुना गया है। मैंने यहाँ पर इस खिलाड़ी का जो देश है उनको इसी के अंदर शामिल कर दिया। इस तरह से प्रश्न बनाए हैं ताकि एक दो प्रश्न के जो उत्तर हैं वो आपको ज़रूर मिल जाए इसकी इसी के अंदर। तो हम गोलकीपर की बात कर चुके हैं सर्वश्रेष्ठ, अब हम बात करते हैं गोल करने वाले, यानी कि बेहतरीन गोल करने के लिए मिस्र के किस खिलाड़ी को पुरस्कार देने हेतु चुना गया है, उनका नाम क्या है। तो उनका नाम है मोहम्मद सालाह। क्या नाम है इनका? मोहम्मद सालाह, जिन्हें बेहतरीन गोल करने के लिए पुरस्कार देने हेतु इन्हें चुना गया है। और ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? मिस्र के ये खिलाड़ी हैं।
अगला जो प्रश्न है वो है fair play award. Fair play award किसे दिया गया है, कहाँ के हैं? तो आप याद रखें कि ये जर्मनी के हैं, जिनका नाम है लेनार्ड लेनार्ट थाई। इनका नाम याद रखें, fair play award Lennart Thy, ये जर्मनी के हैं, इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। इस video में मैंने जो पुरस्कार थे फीफा पुरस्कार, जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण व्यक्ति थे जिन्हें दिया गया है, सब सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार जो इम्पोर्टेंट थे वही मैंने इसके अंदर लिए हैं। सबसे बेस्ट और सबसे अच्छा जो क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा जाता है कि किस देश के खिलाड़ी को FIFA player of the year का अवार्ड दिया गया था, और पहली बार ऐसा हुआ है कि जब FIFA player of the year का जो अवार्ड था वो किसी अन्य देश के खिलाड़ी ने जीता है। उनका नाम है लुका मॉड्रिक, ये क्रोएशिया के खिलाड़ी है और इन्हीं की अगुवाई में क्रोएशिया पहली बार विश्व कप यानी फुटबॉल विश्व कप के फाइनल में पहुंचा था। ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी अन्य खिलाड़ी को इस पुरस्कार को देने के लिए चुना गया था। तो इससे संबंधित जितने भी मैंने प्रश्न थे वो यहाँ पर लिए हैं और आशा करती हूँ कि आपको ज़रूर इससे संबंधित जो भी प्रश्न थे वो आपको याद हो जाएंगे और ज़रूर आपको अच्छा लगेगा। तो आप इसे अच्छी तरह से याद करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें, लाइक करें। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।